आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे December 2024 सेशन का एग्जाम किसे देना होगा और किसे नहीं देना होगा। साथ ही में December 2024 एग्जाम के लिए एग्जाम फीस आप ऑनलाइन कब से सबमिट करवा सकते हैं और उससे भी इम्पोर्टेंट December एग्जाम के लिए Valid Assignment का क्वेश्चन पेपर कौन सा है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले आपको इस वाले पेज पर आना होगा, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है और यहाँ पर आने के बाद आपको ये देखना है कि आपके एडमिशन का क्या सेशन है, जिसके लिए इनरोलमेंट नंबर यहाँ पर डालेंगे, जो आपका प्रोग्राम कोड है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। एक ऐसा वेरिफिकेशन कोड आएगा जिसे सेम टू सेम यहाँ पर लिखेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका सभी डिटेल्स ओपन होकर के आ जाएगा। आपको यहाँ पर यह देखना है कि आपने एडमिशन कब लिया है या फिर री रजिस्ट्रेशन कब करवाया है। और अब हम बात करते हैं एग्जाम के बारे में, लेकिन उससे पहले IGNOU में ये रहता है कि आप जितने भी सब्जेक्ट का एग्जाम देना चाहते हैं उनका आपको Assignment बना करके लास्ट डेट से पहले ही सबमिट करना होता है। और IGNOU ने आपके लिए Assignment का क्वेश्चन पेपर वेबसाइट पर अपडेट कर दिया है। Assignment बना करके आप इसको सबमिट कर सकते हैं लास्ट डेट से पहले ही। अगर आपको Assignment बनाने में कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि अगर आपको Assignment का आंसर नहीं मिल रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं कि इस WhatsApp Number पर हमारे टीम से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और Assignment का आंसर PDF फॉर्मेट में कम दामों में खरीद सकते हैं। ये जो WhatsApp Number है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है। और अब हम बात करते हैं कि ऐसे कौन से स्टूडेंट्स हैं जो December 2024 सेशन का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल है, तो उसको आप बहुत ही ध्यान से समझिए। अगर आपका कोई भी सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है जैसे कि बीसीए, एमसीए, एमबीए या फिर एमकॉम और आपने जुलाई 2024 सेशन में एडमिशन लिया है तो आपके फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम December 2024 सेशन में होगा, यानी कि December में होगा। या फिर आपका कोई भी छह महीने का सर्टिफिकेट का कोर्स है जैसे कि C F N, C D M, C L I S या फिर कोई दूसरा छह महीने का सर्टिफिकेट का कोर्स है और आपने भी जुलाई 2024 सेशन में ही एडमिशन लिया है, यानी कि अगर आपने एडमिशन लिया है मई, जून, जुलाई या फिर अगस्त के महीने में, तो आपका जो एग्जाम है वो December 2024 सेशन में होगा, यानी कि December में होगा। और इसके लिए आपको Assignment सितंबर अक्टूबर में सबमिट करने होंगे। इसके अलावा अगर आपने जुलाई 2024 सेशन में किसी भी सेमेस्टर का री रजिस्ट्रेशन करवाया है, मान लीजिए कि आपका बीसीए, एमसीए या फिर एमबीए का प्रोग्राम है और आपने जुलाई 2024 सेशन में किसी भी सेमेस्टर का री रजिस्ट्रेशन करवाया है, तो जिस भी सेमेस्टर का री रजिस्ट्रेशन आपने जुलाई 2024 सेशन के लिए करवाया है उस सेमेस्टर का एग्जाम आपको December 2024 में देना होगा, यानी कि December में देना होगा। इसके अलावा अगर आपका कोई भी Bachelor's Degree का प्रोग्राम है जैसे कि B T S, B A G, B com G, B S C G, B S W G या फिर बी ए का कोई भी ऑनर्स का प्रोग्राम है जिसकी B A Hindi honours, B A English honours, history honours, sociology honours, economics honours, political science honours या फिर इसके अलावा ऑनर्स का बीए का कोई दूसरा प्रोग्राम है और आपने जनवरी 2024 सेशन में एडमिशन लिया है तो आपका जो एग्जाम है फर्स्ट ईयर का वो December 2024 में होगा, यानी कि December में होगा और इसके लिए आपको Assignment सितंबर अक्टूबर में बना करके सबमिट करने होंगे। या फिर आपका Bachelor's Degree का four year under graduate program का कोई भी प्रोग्राम है जिसका लिस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसकी B A M, B S C M, B com F और बी ए के जितने भी मेजर के प्रोग्राम है जिसका लिस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं। या फिर IGNOU की तरफ से जो टोटल उन्नीस four year under graduate program launch किए गए हैं जिसका पूरा लिस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीनशॉट में। तो इनमें से भी किसी भी प्रोग्राम में आपने जनवरी 2024 में एडमिशन लिया है तो आपके फर्स्ट और सेकंड दोनों ही सेमेस्टर का एग्जाम December 2024 में होगा और इसके लिए आपको Assignment सितंबर अक्टूबर में बना करके सबमिट करने होंगे, यानी कि December में आपके एग्जाम होने वाले हैं। या फिर आपका Master's Degree का कोई भी प्रोग्राम है जैसे कि M A Hindi, M A English, M A history, M A sociology, M A economics, M A political science या फिर एम ए का कोई दूसरा प्रोग्राम है और आपने जनवरी 2024 में एडमिशन लिया है तो आपका जो एग्जाम है वो December 2024 में होगा, यानी कि December में होगा और इसके लिए भी आपको Assignment सितंबर अक्टूबर में सबमिट करने होंगे। या फिर आपका Diploma का कोई प्रोग्राम है या फिर पोस्ट ग्रेजुएट Diploma का कोई प्रोग्राम है जैसे कि D N H E, D E C, D C E या फिर Diploma का कोई दूसरा प्रोग्राम है और आपने भी जनवरी 2024 में ही एडमिशन लिया है तो आपका जो एग्जाम है वो December 2024 में होगा, यानी कि December में होगा। या फिर आपका Bachelor's Degree का कोई प्रोग्राम है जैसे कि B A, B A G, B T S, B S C G, B S W G, B com G या फिर बी ए का कोई भी ऑनर्स का प्रोग्राम है जिसका लिस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं, या फिर इसके अलावा बी ए का कोई दूसरा ऑनर्स का प्रोग्राम है और ध्यान दीजिए आपने सेकेंड ईयर का या फिर थर्ड ईयर का री रजिस्ट्रेशन जनवरी 2024 में करवाया था तो जिस भी सेमेस्टर का री रजिस्ट्रेशन आपने जनवरी 2024 में करवाया है वो सेमेस्टर का एग्जाम आपको December 2024 में देना होगा, यानी कि December में देना होगा, आप एलिजिबल है। या फिर आपका Master's Degree का कोई भी प्रोग्राम है, लिस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि M A Hindi, M A English, M A history, M A sociology, economics, political science या फिर दूसरा कोई Master's Degree का प्रोग्राम है और आपने सेकेंड ईयर का री रजिस्ट्रेशन जनवरी 2024 में करवा लिया था तो आपके सेकेंड ईयर का एग्जाम December 2024 में होगा, यानी कि December में होगा। या फिर आपने जून 2024 सेशन का एग्जाम दिया है और जब आपका रिजल्ट आया तो रिजल्ट में आप किसी भी सब्जेक्ट में फेल हो चुके हैं तो जिस भी सब्जेक्ट में आप फेल हो चुके हैं उसका एग्जाम आप दोबारा से December 2024 में दे सकते हैं, यानी कि December में दे सकते हैं। इसके लिए बस आपको दोबारा से एग्जाम फीस सितंबर में सबमिट करना होगा पर सब्जेक्ट का दो सौ रुपए। या फिर मान लीजिए कि आपको जून सेशन का एग्जाम देना था लेकिन आप किन्हीं कारणों की वजह से एग्जाम नहीं दे पाए, या फिर आपने एग्जाम देने के लिए एग्जाम फीस तो सबमिट कर दिया था लेकिन किसी वजह से आप एग्जाम देने नहीं जा पाए, तो जिस भी सब्जेक्ट का आपका एग्जाम मिस हो चुका है वो सब्जेक्ट का एग्जाम आप December 2024 में दे सकते हैं, यानी कि December में दे सकते हैं। और इसके लिए भी आपको एग्जाम फीस दोबारा से सबमिट करना होगा सितंबर में। और अब हम बात करते हैं एग्जाम फॉर्म के बारे में। IGNOU में एग्जाम दो सेशन में होते हैं, एक जून में और एक December में। December 2024 EXAM के लिए IGNOU की तरफ से एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो सितंबर के फर्स्ट वीक में जारी किया जा सकता है। ज्यादातर चांस है कि सितंबर के फर्स्ट वीक में ही आ जाएगा। जब भी एग्जाम फीस सबमिट होते हैं तो आपको एग्जाम फीस ऑनलाइन ही सबमिट करना होगा। लास्ट डेट से पहले जितने सब्जेक्ट का आपको एग्जाम देना है उनका आपको एग्जाम फीस ऑनलाइन ही सबमिट करने होंगे। और इसके अलावा अगर आपको ये नहीं पता कि December 2024 EXAM के लिए आपको कौन सा वाला Assignment का क्वेश्चन पेपर Download करना होगा, कौन सा क्वेश्चन पेपर आपके लिए वैलिड है, उसकी आप पहचान कैसे करेंगे, किन गलती की वजह से आपका Assignment रिजेक्ट होगा, तो उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैंने नए छात्रों के लिए, पुराने छात्रों के लिए अच्छे से डिटेल में सभी कुछ बता रखा है। इस वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है, देखना चाहे तो देख सकते हैं। और अब बात करते हैं कि अगर आपने जुलाई 2024 में एडमिशन लिया है किसी भी Bachelor Degree, Master's Degree या फिर Diploma प्रोग्राम में, तो आपके एग्जाम कब होने वाले हैं। यानी कि अब हम बात करेंगे कि December 2024 सेशन का एग्जाम देने के लिए कौन से छात्र एलिजिबल नहीं है, तो उसको आप बहुत ही ध्यान से समझिए। मान लीजिए कि आपने किसी भी Bachelor Degree प्रोग्राम में एडमिशन लिया है, कोई भी yearly based Bachelor Degree program जैसे कि B A T S, B A G, B S C G, B com G, B S W G या फिर बी ए का कोई भी ऑनर्स का प्रोग्राम है और आपने जुलाई 2024 सेशन में यानी कि मई, जून, जुलाई या फिर अगस्त के महीने में इन प्रोग्रामों में एडमिशन लिया है, तो आप December 2024 सेशन का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल नहीं है। या फिर मान लीजिए कि आपका Bachelor Degree का ही ईयरली बेस्ड प्रोग्राम है, यानी कि Bachelor Degree का जो four year under graduate program की कैटेगरी में आता है, जिसकी B A M, B S C M, B com F और बी ए के जितने भी मेजर के प्रोग्राम है, जिसका लिस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें कि टोटल 19 प्रोग्राम को ऐड किया गया है। अगर आपने भी इन प्रोग्रामों में जुलाई 2024 सेशन में एडमिशन लिया है, यानी कि मई, जून, जुलाई या फिर अगस्त के महीने में इन प्रोग्रामों में एडमिशन लिया है, तो आप December 2024 सेशन का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल नहीं है। आपका जो एग्जाम है वो जून 2025 में होगा और इसके लिए आपको Assignment मार्च 2025 में सबमिट करने होंगे। और इसके लिए भी काफी समय है, जब सही टाइम आएगा तो मैं आपको दूसरे वीडियो के माध्यम से और भी डिटेल में बता दूंगा, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। इसके अलावा अगर आपका Master's Degree का कोई भी ईयरली बेस्ड प्रोग्राम है, जैसे कि M A Hindi, M A English, M A sociology, M A Sanskrit, M A political science, M A public administration या फिर एम ए का कोई दूसरा प्रोग्राम है और इसमें आपने जुलाई 2024 सेशन में एडमिशन लिया है, यानी कि मई, जून, जुलाई या फिर अगस्त के महीने में इन प्रोग्रामों में एडमिशन लिया है, तो आप जो है December 2024 सेशन का एग्जाम देने के लिए एलिजिबल नहीं है। आपका एग्जाम होगा जून 2025 में और इसके लिए आपको असाइनमेंट मार्च 2025 में सबमिट करने होंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक मैंने नीचे दे रखा है। साथ ही साथ आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।